Vertical डेटा को horizontal और horizontal डेटा को अगर vertical करना है तो पहले पूरे डेटा को सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे और जहाँ भी आप करना चाहते हैं वहाँ क्लिक करके कंट्रोल ऑल्ट और वी करेंगे। यहाँ से transpose पे जाएंगे, ओके कर देंगे तो सारा डेटा ट्रांसपोज हो जाएगा। जैसे ये देखिए।